हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ धर्मिंद्र नोटियाल और आज की इस वीडियो मैं आपको बताने जा रहा हूँ लीब्रे ओपिस के बारे में यदि आप ट्रपल सी करना चाहते हैं या कंप्यूटर के स्टुडेंट हैं तो ये वीडियो होने वाली है आपके लिए खास और बने रहे हमारे साथ वीडियो के अंत तक चलिए वीडियो सुरू करते हैं सबसे पहले मैं आपको लीब्रे ओपिस के बारे में आपे बताना चाहता हूँ पहला क्वेश्चन आता है लीब्रे ओपिस क्या है दोस्तो LibreOffice एक Open Source Software है यह MS Office Package की तरह है जैसे हम MS Word इस्तमाल करते हैं ऐसे हम इसको भी यूज करते हैं जैसे यहाँ पर पहला question आता है Open Source Software क्या होता है तो दोस्तो Open Source Software वे होते हैं जिनका Source Code Public Available होता है इनका Source Code कोई भी प्राप्ट कर सकता है हर कोई नहीं दोस्तो जो प्रोग्रामर होते हैं वही इसमें सुधार और बदलाव कर सकते हैं अर्थात यह NCS Copyright मुक्त होता है यानि No Copyright Section इसमें कोई भी Copyright Act नहीं होता है इसके बहुत उधारन हैं जैसे Linux हो गया, Firefox हो गया, SQL, Laser हो गया, ETC जो प्रोग्रामर होते हैं वो इनका Source को चेंज करके नए वर्जन में Software को लॉंच करते हैं जैसे Microsoft में Word, Excel, PowerPoint होता है ठीक ऐसे Libre Office में Writer, Calc, Impress, Base, Draw और Math होता है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको Libre Office के Writer के ही बारे में बताने जा रहा हूं तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं और चलते हैं अपने computer के स्क्रीन के तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Libre Office Writer के बारे में तो पहला Option यहां पर आता है Title वार, उसके बाद Second Option आता है Menu वार Menu वार के अंदर हमारे पास File, Edit, View इस तरह से Option होते हैं पहला Option आता है File, जैसे ही File पर किलिक करेंगे तो यहां पर पहला Option यहां पर दिखाई देता है New का इसका shortcut है Ctrl-N, हम यहां से Direct, Spreadsheet, Presentation, Drawing, Formula, Database भी Open कर सकते हैं और Ctrl-N अगर प्रेश करते हैं तो Text Document यहां पर Open होता है उसके बाद Next Option आता है Open का इसका यूज बनी हुई File को Open करने के लिए किया जाता है तो यहां से हम कोई भी File अपनी Open कर सकते हैं उसके बाद Next Option आता है Open Remote का यदि हमारा सिस्टम सर्वर से Connect है तो हम इंटरनेट के माध्यम से Drive, PTI, Windows, Seer इन सभी की सायता से अपनी File को Open कर सकते हैं उसके बाद आता है Recent Document इसका यूज किसी भी File या Document पर अगर आप पहले Work कर चुके हैं तो उसको यहां से आप Open भी कर सकते हैं Directly और यहां से Clear Lit से उसको हटा भी सकते हैं उसके बाद Next Option आता है हमारे पास Close का इसका यूज फाइल को बंद करने के लिए यहां पे किया जाता है तो यहां से हम अपनी File को बंद कर सकते हैं उसके बाद Next Option आता है B-Jart इसका यूज लेटर बनाने या PDF, Facts, Agenda बनाने या एक File को दूसरे File में Convert करने के लिए किया जाता है उसके बाद Next Option आता हमारे पास Templates इसका यूज पेज पर डिजाइन बनाने के लिए करते हैं जैसे यहां पे आप Open Template भी कर सकते हैं यहां से Template को Save भी कर सकते हैं बनाने के बाद और Manage Template जिसका Shortcut है Ctrl प्लस Shift प्लस N तो यहां से हम Designing भी बना सकते हैं पेज पर उसके बाद Next Option आता है हमारे पास Reload का इसका Use Document में कोई भी Text को अगर हम Change करते हैं तो उसको हटाने के लिए किया जाता है उसके बाद Next Option आता है हमारे पास Version इसका यूज लिखे हुए फाइल को अलग-अलग वर्जिन में सेफ करने के लिए किया जाता है तो अलग-अलग नाम से हम इसको सेफ कर सकते हैं उसके बाद Next Option आता है सेफ का जिसका Shortcut है Ctrl प्लस S तो इसका यूज फाइल को सेफ करने के लिए किया जाता है जो हम MS Office Word में भी यूज करते है Next Option आता है सेफ रिमोट का इसका यूज फाइल को सर्वर पर सेफ करने के लिए किया जाता है जो हम आपको पहले भी बता चुके हैं उसके बाद Next Option आता है सेफ एस जिसका Shortcut है Ctrl प्लस Shift प्लस S तो इसका यूज भी दुबारा से एडिट करने के लिए और सेफ करने के लिए किया जाता है उसके बाद Next Option आता है हमारे पास सेफ एक उपी तो इसका यूज फाइल को सेफ करने के लिए किया जाता है उसके बाद Next आता है सेफ आल तो इसका यूज हमारे जितनी भी करंट में pages खुले हैं या work कर रहे हैं तो उनको एक साथ save करने के लिए किया जाता है उसके बाद next option आता है हमारे पास यहां पे export का तो इसका यूज हम बनी हुई file को html में, pdf में, xml में, jpg में export करने के लिए करते हैं उसके बाद next option आता है हमारे पास यहां पे export edge का तो इसका use बनी हुई file को pdf में convert करने के लिए किया जाता है तो यहां से हम आसानी से इसको pdf में convert कर सकते हैं उसके बाद next option आता है send का तो इसका use बने हुए file को email के माध्यम से किसी के भी email पर file को भीजने के लिए किया जाता है उसके बाद next option आता हमारे पास preview in web browser तो इसका use बने हुए file को हम web browser पर open करके देख सकते हैं कि हमारा document जो है वो web browser पर किस तरह से open होके दिखाई देता है जैसे हम preview in web browser पर किलिक करेंगे तो हमारे पास यहाँ पेश तरह से एक page खुल के आएगा तो इससे हमें यह पता लगता है कि हमारा जो file document है वो internet पे हमें किस तरह से यहाँ पे दिखाई देता है उसके बाद आता है print preview इसका use हम अपने file को print करने से पहले print preview पे देखते हैं कि हमारा file का print कैसे आएगा इसी के लिए इसका use किया जाता है उसके बाद next option आता है हमारे पास print का जिसका shortcut है control P तो इसका use file का print निकलने के लिए किया जाता है तो control P से आप अपने file का print यहाँ से आसानी से निकल सकते हैं तो आप चाहें यहाँ से अपने page का setup भी कम ज्यादा कर सकते हैं और जिस तरह से आपको print है आप उस तरह से आपे page को manage कर सकते हैं आपको जितने भी copy चाहिए आप उस तरह से आप सबैज करके print निकाल सकते हैं उसके बाद next option आता है हमारे पास digital signature तो यहाँ पे हम जो भी पेपर पे शाइन करते हैं उसको signature कहते हैं लेकिन जब भी हम Amazon से या Flipkart से कोई भी चीज सामान मंगवाते हैं तो जो भी deliver boy आता है तो सामान देने के बाद अपने mobile पर एक signature करवाता है तो उसी को ही digital signature कहते हैं उसके बाद next option आता है हमारे पास properties तो इसका use file के पूरा details देखने के लिए किया जाता है जो भी आपने file में work किया है तो उसकी आप properties से पूरी details देख सकते हैं उसके बाद यहाँ पे अगला option है exit library office जिसका shortcut है control Q तो इसका use program से बाहर होने के लिए किया जाता है तो यहाँ से हम आसानी से program से बाहर हो जाते हैं तो दोस्तो यह था library office का file menu के बारे में तो उमीद करता हूँ कि यह video आपको पसंद आएगा और अपने दोस्तों के साथ प्लीज इसको share करे, like करे और comment करे Thank you